Hi guys, welcome to the channel concept clarity. आज का वीडियो है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन चैप्टर के ऊपर। class 10th Biology CBSE का चैप्टर है ये। स्टार्ट कर रहे हैं हम पहला पार्ट। लेट्स बिगिन। <clears throat> देखिए, आप दुनिया को सेंस करते हो जो, ठीक है, हमें पता है कि हमारे सेंस ऑर्गन्स होते हैं, पांच सेंस ऑर्गन हैं हमारे। तो जैसे कि मान लीजिए आपने आइसक्रीम खाई और आप कहते हैं आइसक्रीम बहुत टेस्टी है, या आप मिर्च खाते हो, आप कहते हो मिर्च से मुझे बहुत मिर्च लगी, या आप कोई गुलाब का फूल सूंघते हो तो आपको लगता है बहुत अच्छी खुशबू है, या अगर आपने कोई करंट, किसी तार में करंट जा रहा है और आपने उसे छू लिया तो आप कहते हो मुझे करंट लगा। तो जो भी सेंसेस हो रहे हैं, चाहे वो नाक के हैं, चाहे वो स्किन के हैं, चाहे वो आपके जीभ के हैं, टंग के हैं, <coughs> ये कैसे मालूम पड़ रहा है आपको कि आपको कोई सेंसेशन हो रहा है? ये सब हमें मालूम पड़ता है हमारे नर्वस सिस्टम की हेल्प से। किसकी हेल्प से? नर्वस सिस्टम की हेल्प से। तो इस वीडियो में हम नर्वस सिस्टम को देखेंगे। जो भी नर्वस सिस्टम एक तरीके का ऐसा सिस्टम है, आप समझ लो, जो आपको इस दुनिया के बारे में बता रहा है, जो आप सेंस कर पा रहे हो ना दुनिया को, इस एनवायरनमेंट को, जो आपके आसपास की पूरी दुनिया है, जो उसको समझने का जो आपका पूरा काम है, उसको सेंस करने का जो पूरा काम है, वो नर्वस सिस्टम की हेल्प से होता है। तो ये चैप्टर पूरा नर्वस सिस्टम के ऊपर ही है। <clears throat> अब नर्वस सिस्टम की जब हम बात करते हैं तो नर्वस सिस्टम में आती हैं आपके तीन चीज़ें। है क्या नर्वस सिस्टम? ठीक है, किन से मिलके बना हुआ है नर्वस सिस्टम? तीन चीज़ें आती हैं। एक आता है आपका ब्रेन, एक आता है आपकी स्पाइनल कॉर्ड, रीढ़ की हड्डी आपने देखी है, हमारे पीछे बैकबोन में रीढ़ की हड्डी होती है, ठीक है, लंबी सी एक रीढ़ की हड्डी है। इस रीढ़ की हड्डी के अंदर एक तार जैसी होती है, क्या होती है? तार होती है, समझ लो, इसे बोलते हैं स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। रीढ़ की हड्डी में हमारे कॉर्ड जाती है, ठीक है, नर्व्स का बंडल होता है, नस, नर्व्स होती हैं उसमें पूरे में, स्पाइनल कॉर्ड में कॉर्ड होती है, इसे हम बोलते हैं स्पाइनल कॉर्ड, जो आपके पीछे रीढ़ की हड्डी में स्पाइन में जाती है, ठीक है। तो नर्वस सिस्टम किससे बना हुआ है? ब्रेन से बना हुआ है, ये आपका ब्रेन है, ठीक है। फिर ये आपकी स्पाइनल कॉर्ड है, ब्रेन से निकल के पूरा ये रीढ़ की हड्डी के यहाँ तक जा रही है, ठीक है। और तीसरी क्या चीज़ है जो नर्वस सिस्टम बनाती है, वो है आपकी नर्व्स। आपकी बॉडी में बहुत सारी नर्व्स हैं, ठीक है, ऐसे लाखों नर्व्स हैं आपकी बॉडी के अंदर, ठीक है। ये नर्व्स ही हैं जो आपको सेंसेशन बताती हैं कि कुछ सेंस हुआ। जैसे मैं अभी यहाँ पे आपके पैर पे करंट लगा दूं, तो आप एकदम से पैर हटा देंगे, करंट लगा आपको। कैसे मालूम पड़ा आपको करंट है? नर्व्स के थ्रू। ये नर्व्स क्या है? आपको यहाँ पे सेंसेशन पहुंचाएंगी, ठीक है। नर्व्स के थ्रू आपको मालूम पड़ा यहाँ पे करंट है। या अगर आपको मैं यहाँ पे बर्फ रख दूं, आप क्या कहोगे, ये बर्फ बड़ी ठंडी है। तो कैसे मालूम पड़ा? यहाँ पे नर्व्स हैं आपकी पैरों में जो यहाँ से सिग्नल लेके जाती हैं, बताती हैं कि भैया यहाँ पे ठंडा है, ठीक है। तो तीन चीज़ों से आपका नर्वस सिस्टम बनता है, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स, ठीक है। हिंदी में नर्व्स को हम नसें भी बोलते हैं कि नसें जा रही हैं। अब ये जो नर्व्स होती है ना, बहुत फास्ट होती हैं। इसके अंदर, नर्व्स के अंदर एक करंट पास करता है, समझ लो एक करंट चलता है, इलेक्ट्रिक करंट जैसा करंट चलता है इन नर्व्स के अंदर, और ये इतनी ज़्यादा फास्ट है, मिली सेकेंड से भी फास्ट होती हैं, बहुत ज़्यादा तेज़। इसमें जो करंट चलता है ना, जो मैसेजेस चलते हैं, बहुत ज़्यादा फास्ट चलते हैं, बहुत फास्ट, मिली सेकेंड्स में, ठीक है। तीन चीज़ों से मिलकर नर्वस सिस्टम बना है, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स। अब ये जो पूरा नर्वस सिस्टम है, ठीक है, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, नर्व्स, इसका जो मेन यूनिट है, फंक्शनल यूनिट, वो है न्यूरॉन। क्या है? न्यूरॉन। आपकी जितनी भी नर्व्स हैं, आपका ब्रेन है, आपका स्पाइनल कॉर्ड है, ठीक है, अल्टीमेटली बना किससे है सब कुछ? ये पूरा नर्वस सिस्टम बना किससे है? अगर हम ब्रेन को खोलने बैठे हैं या स्पाइनल कॉर्ड को खोलने बैठे हैं या नर्व्स को देखने बैठे हैं, तो इसमें अल्टीमेटली हमें एक चीज़ निकल के आएगी, वो है न्यूरॉन। इन सब के अंदर, ब्रेन में, स्पाइनल कॉर्ड में, नर्व्स में, ये तीनों चीज़ें बनी किससे हैं? न्यूरॉन से। अब न्यूरॉन क्या होता है? न्यूरॉन अपने आप में एक सेल है। न्यूरॉन क्या है? एक सेल है, ठीक है। अब होता कैसे है? देखो ये ऐसे होता है, ये पूरा न्यूरॉन है, न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है। अब इसमें क्या होता है, <clears throat> ये सेल बॉडी है, इसको सेल बॉडी बोलते हैं, और ये इसमें न्यूक्लियस है। हर एक सेल में न्यूक्लियस होता है। मैंने बोला ना न्यूरॉन क्या है? न्यूरॉन एक सेल है। अब सेल है तो न्यूक्लियस भी होगा, तो ये इसका न्यूक्लियस है, ठीक है। फिर ये ऐसे तार जैसे स्ट्रक्चर निकले हुए हैं, इन्हें बोलते हैं डेंड्राइट। क्या बोलते हैं इन्हें? डेंड्राइट। फिर ये बीच वाला हिस्सा है पूरा, इसे बोलते हैं एक्सॉन। ये पूरा जो हिस्सा दिखाई दे रहा है आपको, ये वाला, ये इसे बोलते हैं एक्सॉन। और यहाँ पे क्या है? नर्व एंडिंग। क्या है ये? Nerve ending. अब काम कैसे करता है? देखो ये पूरा स्ट्रक्चर न्यूरॉन, ठीक है। मैंने आपको बोला था ना कि सिग्नल्स जाते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने अभी आपको बर्फ रख दी, आइस रख दी, तो ये नर्व्स ऊपर सिग्नल लेके जाती है कि ठंडा है। अब नर्व्स बनी किससे? न्यूरॉन से। तो अब होता क्या है, बहुत सारे न्यू, इसमें नर्व्स के अंदर बहुत सारे न्यूरॉन्स हैं, बहुत सारे, ठीक है। तो ये न्यूरॉन्स आपस में जुड़े होते हैं ऐसे, मतलब जैसे एक न्यूरॉन ये रहा, फिर आगे भी इसके एक न्यूरॉन होगा, इसके इधर भी एक न्यूरॉन होगा, तो ये आपस में एक दूसरे को सिग्नल पास करते रहते हैं। क्या करते हैं? सिग्नल पास करते हैं। कैसे सिग्नल पास करते हैं देखते हैं। देखो जैसे कि ये एक न्यूरॉन है, ये एक न्यूरॉन है, ठीक है, एक न्यूरॉन ये रहा, ये न्यूरॉन नंबर वन समझ लो, ये न्यूरॉन नंबर टू समझ लो। ऐसे बहुत सारे न्यूरॉन्स होते हैं, आगे भी एक न्यूरॉन लगा हुआ इस पिक्चर में नहीं है न्यूरॉन नंबर थ्री, ऐसे एक और लगा होगा न्यूरॉन नंबर फोर, ठीक है। तो एक जो पूरी नर्व होती है ना, नस, उसमें बहुत सारे न्यूरॉन्स होते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो यहाँ पे आपके बर्फ़ रखी है मैंने, बर्फ़ का सिग्नल मान लो एक नर्व से ऊपर जा रहा है, तो इस नर्व में बहुत सारे न्यूरॉन्स होंगे, एक न्यूरॉन ये यहाँ होगा, एक न्यूरॉन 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 यहाँ होगा, ऐसे, ठीक है। तो ऐसे इन सब के बीच में से एक इलेक्ट्रिक सिग्नल पास करेगा। एक नर्व में बहुत सारे न्यूरॉन होंगे और इन न्यूरॉन्स में एक इलेक्ट्रिक सिग्नल पास करता है, जैसे करंट पास करता है इन सब के अंदर, ठीक है। तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ इमेज में कि दो न्यूरॉन्स के बीच में कैसे होता है। देखो ऐसे चलता है, डेंड्राइट यहाँ से रिसीव करता है, इंफॉर्मेशन रिसीव करता है। जैसे मान लो ठंडा बर्फ रख दी, तो यहाँ पे एक ठंडा बर्फ ठंडी है, उसका एक इंफॉर्मेशन रिसीव हुई, फिर ये आगे ऐसे पास हो जाएगी, फिर यहाँ से निकलेगी, फिर इसमें चला जाएगा। ऐसे करंट चलता है, यहाँ पे करंट चलेगा ऐसे, ठीक है। यहाँ पे करंट चला, इलेक्ट्रिक करंट होता है, फिर यहाँ आ जाएगा, फिर यहाँ चलेगा इलेक्ट्रिक करंट, फिर ऐसी इलेक्ट्रिक करंट यहाँ चलेगा। ऐसे न्यूरॉन्स के बीच में इलेक्ट्रिक करंट पास होता है। अब एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, दो न्यूरॉन्स के बीच में यहाँ पे गैप होता है। जैसे ये एक न्यूरॉन है, ये दूसरा न्यूरॉन है, इनके बीच में यहाँ पे ना गैप है। यहाँ पे क्या है, दो न्यूरॉन्स के बीच में गैप होता है। इस गैप को बोलते हैं सिनेप्स। क्या बोलते हैं? सिनेप्स। अब होता क्या है, जैसे कि यहाँ से करंट आ रहा है, यहाँ से करंट आता है, मैंने बोला ना इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करता है, इलेक्ट्रिक करंट आ रहा है। जब ये करंट इस गैप पे पहुंचेगा, जैसे मान लो ये करंट आ रहा है, ठीक है, यहाँ इस गैप पे पहुंचेगा, सिनेप्स पे पहुंचेगा, गैप को क्या बोलते हैं, सिनेप्स बोलते हैं। जब ये यहाँ गैप पे पहुंचेगा तो इलेक्ट्रिक करंट ये केमिकल उसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एक केमिकल मैसेंजर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, एक केमिकल सब्सटेंस में कन्वर्ट हो जाएगा, ऐसा समझ लो। तो ये जो इलेक्ट्रिक करंट है ये एक केमिकल सब्सटेंस में चेंज हो जाता है, उसको हम बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर। न्यूरोट्रांसमीटर, ठीक है। तो ये जो आपका इलेक्ट्रिक करंट है, इलेक्ट्रिक एनर्जी समझ लो जो आ रही है, वो केमिकल एनर्जी में चेंज हो जाएगी, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट एक केमिकल में चेंज हो जाता है। <clears throat> फिर ये जो गैप है यहाँ पे एक केमिकल रिलीज हो जाता है। क्या होता है, यहाँ पे केमिकल रिलीज होता है जिसे हम बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर। देखो अब ये देखो, ये आपका गैप है, ये न्यूरॉन नंबर वन है येलो वाला, और ये न्यूरॉन नंबर टू है ब्लू वाला। ये जो गैप है ये सिनेप्स है, ठीक है। सिनेप्टिक क्लेफ्ट लिखा है, ये सिनेप्स ही है। आप सिनेप्स बस आप ये ध्यान रखो सिनेप्स है, बाकी भूल जाओ। तो ये गैप है, यहाँ पे ये जो ब्लू ब्लू दिखाई दे रही है बॉल बॉल सी, ये न्यूरोट्रांसमीटर है। क्या ये न्यूरोट्रांसमीटर। तो यहाँ से इलेक्ट्रिक करंट आया होगा पीछे से, ये केमिकल में चेंज हो गया, इस केमिकल को क्या बोलते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर। तो यहाँ गैप में न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो गया। फिर वापस ये दूसरा न्यूरॉन है, ये वाला जो न्यूरॉन, जब ये यहाँ पे डेंड्राइट पे आएगा, इस वाले न्यूरॉन के डेंड्राइट पे आएगा, तो वापस ये न्यूरोट्रांसमीटर किसमें चेंज हो जाएगा, इलेक्ट्रिक करंट में। फिर वापस यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट चलेगा ऐसे, फिर वापस यहाँ पे फिर ये केमिकल में चेंज हो जाएगा न्यूरोट्रांसमीटर में, फिर आगे फिर ये इलेक्ट्रिक करंट बन जाएगा, ऐसे चलता है। इलेक्ट्रिक करंट फिर गैप में केमिकल मैसेंजर जिसे हम बोलते हैं न्यूरोट्रांसमीटर, फिर आगे जाएगा इलेक्ट्रिक करंट, फिर केमिकल, फिर इलेक्ट्रिक करंट, फिर केमिकल। तो गैप्स में हमेशा न्यूरोट्रांसमीटर आता है, और जब पूरा सेल में चल रहा होता है, न्यूरॉन के अंदर चल रहा होता है, तो इलेक्ट्रिक करंट रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखोगे न्यूरॉन काम करता है। ये मैंने आपको समझाया न्यूरॉन के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं। आपकी बॉडी में जितनी भी मसल्स हैं उन्हें आपकी नर्व्स कंट्रोल करती हैं। आपकी बॉडी में जितनी भी मसल्स हैं ना, हाथ है, पैर है, ठीक है, आपके चेहरे की मसल्स हैं, आपके चेस्ट की मसल्स हैं, आपके पेट की मसल्स हैं, आपके बॉडी में जितनी भी मसल्स हैं उन्हें कौन कंट्रोल करता है? नर्व्स, ठीक है। हर एक मसल के साथ नर्व्स जुड़ी होती हैं। हर एक मसल, जैसे मुझे अगर अपना हाथ भी हिलाना है तो वो हाथ में तभी हिला पाऊंगा जब यहाँ पे जो नर्व्स हैं वो काम करेंगी। अगर मैं अपने हाथ की नर्व्स काट दूं, ठीक है, ऐसा कर मत लेना, सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूं। अगर आपके हाथ की नर्व्स कट जाएं या कुछ एक्सीडेंट हो जाए, नर्व्स खराब हो जाएं, तो आपकी ये वाली जो मसल्स हैं, अगर मैंने बोला हर एक नर्व, हर एक मसल के साथ नर्व्स जुड़ी होती हैं, तो मान लीजिए जो <clears throat> आपके हाथ की मसल्स हैं, मान लीजिए यहाँ पे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ हैंड मसल्स, ठीक है, आपके हाथ की मसल्स हैं ये। अगर हैंड की मसल्स पे जो नर्व्स आ रही हैं, मान लो ऐसे नर्व्स आती हैं, अगर ये नर्व्स खराब हो जाए ना तो आप इस हाथ को चला नहीं पाओगे। फिर आपने देखा होगा जिन लोगों को पैरालिसिस हो जाता है, पैरालिसिस में क्या होता है, यही होता है, जो नर्व्स का कनेक्शन है ना मसल्स के साथ, वो ब्रेक हो जाता है। नर्व्स ठीक से काम नहीं करती, नर्व्स का जो कंट्रोल है मसल्स पे वो खत्म हो जाता है। मसल्स तो आदमी की रहती हैं, ऐसा थोड़ा ना होता है कि जो इसको पैरालिसिस का अटैक पड़ता है, आप देखना कभी किसी पैरालिसिस के बंदे को, उसकी मसल्स तो रहती हैं, हाथों की, पैरों की, सब जगह की मसल्स होती हैं, बट जो नर्व्स का कंट्रोल है, क्योंकि उन मसल्स को कंट्रोल कौन कर रहा है, नर्व्स कंट्रोल कर रही हैं, ये नर्व्स खराब हो जाती हैं, ये कंट्रोल हट जाता है, इसलिए फिर वो इंसान अपने उन मसल्स को मूव नहीं कर पाता, ठीक है। तो मसल्स को अल्टीमेटली मूव कौन कर रहा है, नर्व्स मूव कर रही हैं। ये देखो, ये मसल है, एग्जाम्पल दिया हुआ, ये पूरा मसल है, ये पर्पल में दिखाई दे रहा है ना, पूरी नर्व, ये आपकी मसल है, और ये पूरा ऊपर क्या आ रहा है, ये नर्व आ रहा है, ये येलो सा आ रहा है ना, ये पेड़ सा दिखाई दे रहा है, पेड़ की रूट जैसी बनी हुई है, ये पूरा येलो वाला पोर्शन क्या है, ये नर्व है। तो इसमें दिखा रहे हैं कि कैसे नर्व मसल को कंट्रोल करती है, और <clears throat> जिस जगह पे ये जैसे नर्व आपकी जहां मसल पे कनेक्ट करती है, ठीक है, ऐसे बोलते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। नाम से समझ में आ रहा है, न्यूरो मतलब एक नर्व का, न्यूरॉन, मस्कुलर मतलब मसल का। तो जहां पे न्यूरॉन और मसल मिलते हैं, ठीक है, जहां पे नर्व और मसल मिलते हैं, उन्हें न्यूरोमस्कुलर जंक्शन बोला जाता है, ठीक है। समझ में आ गया कहानी।
<clears throat> अब आता है रिफ्लेक्स के ऊपर। रिफ्लेक्स देखते हैं, रिफ्लेक्स क्या होता है। मान लो आपने हाथ लगाया यहाँ पे, बहुत ज़्यादा गर्म पानी है, बहुत ही ज़्यादा गर्म पानी है, ठीक है। आप हाथ लगाओगे तो एकदम से हाथ हटा लोगे, एकदम से आप हाथ हटाओगे, ठीक है। अब हो क्या रहा है कि ऐसा तो नहीं है कि पहले आप सोचते हो कि गर्म पानी है, मान लो कि आपने हाथ लगाया 100 डिग्री सेंटीग्रेड के पानी पे, अब 100 डिग्री सेंटीग्रेड का पानी बहुत ज़्यादा गर्म होता है, बहुत ज़्यादा गर्म, दो सेकंड में आप हिल जाओगे। तो जैसे ही आप हाथ लगाओगे एकदम से अपने आप ही ऑटोमेटिकली हाथ हट जाएगा आपका, सोचना नहीं पड़ेगा आपको। ऐसा नहीं होता कि आप हाथ लगाते हो फिर बैठ के सोचते हो कि मैं हाथ हटाऊं कि मैं नहीं हटाऊं, कि टेम्परेचर कितना है, गर्म है ठंडा है तो मैं हाथ हटाऊंगा, वो ऑटोमेटिकली हट जाता है, आपको सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ती, ठीक है। तो जहां हमें सोचने की जरूरत ना पड़े, जहां पे हमें थिंक ना करना पड़े, जहां चीजें क्या हो ऑटोमेटिक हो, वहां पे आ जाता है रिफ्लेक्सेस। जहां सोचना ना पड़े, जहां ब्रेन का यूज नहीं हो रहा, जहां चीजें ऑटोमेटिक हैं, वो होता है रिफ्लेक्स, ठीक है। तो ये जो रिफ्लेक्स होता है, देखो एक्चुअल में क्या होता है, अब मैं थोड़ा बता देता हूँ आपको। ये मान लो आपका ब्रेन है, ठीक है, और ये आपकी है स्पाइनल कॉर्ड। मैंने बताया था ना आपको नर्वस सिस्टम में ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड दोनों होते हैं। अब नॉर्मली क्या होता है, जैसे आपने हाथ लगाया, अगर कोई और केस है, <coughs> भाई मान लो आपने डंडा पकड़ लिया हाथ में, नॉर्मल टेम्परेचर का है, डंडा पकड़ा और आपको सोचना है कि डंडा है, तो आप सोच सकते हो। तो नर्व्स क्या होती हैं, आपने डंडा हाथ में पकड़ा है, स्पाइनल कॉर्ड तक जाएंगी, फिर ब्रेन तक जाएगा, और आप, आप डंडा पकड़ा है और आप चाहते हो डंडा छोड़ना, तो आप डंडा छोड़ सकते हो। तो उस केस में क्या होता है कि जैसे आपने डंडा पकड़ा हुआ है, मान लो यहाँ पे रॉड है, नॉर्मल टेम्परेचर की है, आपने रॉड पकड़ रखी है, ये आपने हाथ बना रखा है मैंने, ठीक है। अब उस केस में क्या होता है, हाथ ये रॉड में से आपने हाथ में पकड़ी है रॉड, ठीक है, तो यहाँ से नर्व्स होती हैं, नर्व्स जाती हैं स्पाइनल कॉर्ड तक जाती हैं, और फिर स्पाइनल कॉर्ड से ब्रेन तक जाती है, और फिर ब्रेन आपको बोलेगा कि चलो, जैसे आपने डिसाइड किया कि मुझे रॉड फेंक देनी है, मुझे पकड़नी नहीं है, तो ब्रेन यहाँ से सिग्नल भेजेगा, ये ऐसे आएगा, फिर ये जाएगा, फिर ये जो रॉड है आपने पकड़ी है, आपको लगा कि बेकार है, आपकी किसी काम की नहीं है, आपने उसको फेंक दिया, आपके ब्रेन ने डिसीजन लिया, भाई आप सड़क पर चल रहे थे, आपको रॉड मिल गई, आपने उठा ली, फिर आपने सोचा कि यह रॉड मेरे काम की है कि नहीं है, आपने लगा मेरे रॉड मेरे काम की नहीं है, फिर आपने उसको रॉड को फेंक दिया। तो ये पूरा प्रोसेस कैसे हुआ, यहाँ से एक नर्व गई, सिग्नल यहाँ तक गया, स्पाइनल कॉर्ड से फिर ब्रेन तक गया, ब्रेन ने डिसाइड करा कि सड़क पे जो रॉड मिली है बेकार है, किसी काम की नहीं है, इसे फेंक देते हैं, तो वापस फिर ब्रेन से स्पाइनल कॉर्ड में ऐसे सिग्नल आएगा और फिर यहाँ जाएगा। तो इसमें तो क्या हो रहा है, थिंकिंग हो रही है पूरी, ब्रेन आपका सोच रहा है, डिसाइड कर रहा है कि चलो ठीक है रॉड काम की है कि नहीं है काम की, मुझे सड़क चलते रॉड मिल गई, रॉड मेरे काम की है तो मैं रख लूंगा, रॉड मेरे काम की नहीं है तो मैं वापस फेंक दूंगा। तो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ बहुत थिंकिंग हो रही है, ठीक है, अब मान लो यही रॉड, ये नॉर्मल टेम्परेचर ना हो, इसका टेम्परेचर रॉड का हो जाए 100 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अब इस केस में जो सिग्नल जाएगा ना वो ब्रेन तक जाएगा ही नहीं, यहाँ तक नहीं पहुंचेगा, क्योंकि इतना टाइम नहीं होगा। 100 डिग्री सेंटीग्रेड है अगर टेम्परेचर रॉड का, ठीक है, मान लो पहले जो आपने रॉड पकड़ी थी उसका टेम्परेचर था सिर्फ 15 डिग्री सेंटीग्रेड, जब आपने पहले पकड़ी थी तो, तो ब्रेन तक पूरे सिग्नल पहुंच रहे थे, आपने आराम से डिसाइड करा रॉड मेरे काम की है नहीं है, पूरा डिसाइड कर रहे थे आप। लेकिन अब मान लो मैं टेम्परेचर रॉड का कर दूं 100 डिग्री सेंटीग्रेड, तो इतना ब्रेन तक सिग्नल नहीं पहुंचेगा, इतना टाइम नहीं है सोचने के लिए कि सोचते रहो कि हाँ भैया हाथ में मैंने रॉड पकड़ी है, ये रॉड हाथ में पकड़ूं कि नहीं पकड़ूं, फेंकूं कि रखूं अपने पास, ये टाइम नहीं होता। क्यों? क्योंकि 100 डिग्री सेंटीग्रेड बहुत ज्यादा है। तो यहाँ पे आपको इमीडिएटली स्पाइनल कॉर्ड तक पहुंचेगा मैसेज और स्पाइनल कॉर्ड से ही वापस आ जाएगा, ऊपर तक तो जाएगा ही नहीं, ये ब्रेन तक तो पहुंचेगा ही नहीं, ब्रेन तक थिंकिंग विंकिंग की जरूरत ही नहीं है इस केस में, ये ऑटोमेटिक है, सोचने की जरूरत नहीं है। क्योंकि आपके अभी यहाँ पे किसकी जरूरत है, आपको सर्वाइवल की प्रॉब्लम आ रही है ना, अगर आप उसको पकड़े रहोगे तो मर जाओगे, 100 डिग्री सेंटीग्रेड हाथ जल जाएगा, तो हमें सोचना नहीं है, ये चीज ऑटोमेटिक है, ये नेचर ने हम, हमको दी हुई है हमारे सर्वाइवल के लिए, ठीक है, ऑटोमेटिक है। जैसे ऐसे ही तो यहाँ पे ये इसका एग्जाम्पल है, ये बहुत ज्यादा गर्म है पतीला, 100 डिग्री सेंटीग्रेड का है, तो यहाँ सोचने नहीं बैठोगे आप कि गर्म है हाथ लगाऊं कि नहीं लगाऊं, ऑटोमेटिक हाथ लगाते ही आप छोड़ दोगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, इस केसेस में रिफ्लेक्सेस वाले केस में ब्रेन तक सिग्नल नहीं जाते, ये स्पाइनल कॉर्ड से स्पाइनल कॉर्ड तक जाते हैं, स्पाइनल कॉर्ड से ही फटाफट वापस आ जाते हैं, और मिली सेकंड्स में होता है, एक्सट्रीमली क्विक है, बहुत ज्यादा तेज होता है एक्शन, ठीक है, आपको पता नहीं चलेगा इतना तेज होगा। तो ये स्पाइनल कॉर्ड का गेम है, इसमें ऑटोमेटिक हो रहा है, थिंकिंग इन्वॉल्व नहीं है, ब्रेन का यूज नहीं हो रहा, ठीक है, ऐसे समझ लो। अब ये देखो, एक चीज और बता देता हूं, जो नर्व हाथ से स्पाइनल कॉर्ड तक मैसेज लेके जा रही है इसे बोलते हैं सेंसरी नर्व या सेंसरी न्यूरॉन बोल लो, सेंसरी न्यूरॉन बोल लो या नर्व बोल लो, एक ही बात है, क्योंकि सेंसरी नर्व सेंसरी न्यूरॉन से ही बनती है, ठीक है। तो जो नर्व हाथ से स्पाइनल कॉर्ड तक लेके जा रही है मैसेज, आपने छुआ इसको, ठीक है, गरम, आपको जो फीलिंग आपने छुआ गरम लगा, ये जो सेंसेशन है जो स्पाइनल कॉर्ड तक लेके जाएगा उसे बोलेंगे सेंसरी न्यूरॉन या सेंसरी नर्व। फिर स्पाइनल कॉर्ड से जो वापस मैसेज लेके आएगा कि हाथ हटाना है, इसे बोलेंगे मोटर न्यूरॉन या मोटर नर्व, ठीक है। तो एक तरीके से मैं बताऊं, दो तरह की नर्व होती है, एक सेंसरी नर्व होती है, एक मोटर नर्व होती है। सेंसरी नर्व वो होती है जो चीजों से आप तक, मतलब जो आपने गर्म चीज पकड़ी या ठंडी चीज पकड़ी या जो भी कोई करंट आपने, आपने किसी तार को पकड़ लिया, इसमें करंट है, तो वहां से जो सेंसेशन, जो मैसेज आपकी बॉडी तक पहुंचता है, आपके स्पाइनल कॉर्ड तक या आपके ब्रेन तक जो, जो मैसेज लेके जाती हैं नर्व्स, उन्हें बोलते हैं सेंसरी नर्व, ठीक है, आप कुछ सेंस कर पा रहे हो। और जो नर्व मैसेज वापस लेके आती हैं आपके नर्वस सिस्टम से आपके हाथ तक या आपके पैर तक, मतलब हाथ हटाना है या पैर हटाना है, उन्हें बोलते हैं मोटर नर्व, ठीक है? जैसे इस केस में हाथ से जो स्पाइनल कॉर्ड तक मैसेज लेके गई, उसे बोलेंगे सेंसरी नर्व। फिर स्पाइनल कॉर्ड से वापस जो रिप्लाई आया कि भैया हाथ हटाना है, ठीक है? तो स्पाइनल कॉर्ड से जो मैसेज हाथ तक लेके गया, वापस जो नर्व लेके गई, उसे बोलेंगे मोटर नर्व या मोटर न्यूरॉन, ठीक है? समझ में आ गया? तो रिफ ये मैंने आपको वैसे समझा दिया। बाकी रिफ्लेक्स क्या होता है, ये मैंने अभी आपको बता दिया। रिफ्लेक्सेस ऑटोमेटिक होते हैं, स्पाइनल कॉर्ड से निकलते हैं, ब्रेन का इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, थिंकिंग प्रोसेस नहीं होता, एक्सट्रीमली क्विक एक्सट्रीमली फास्ट होते हैं, ठीक है? ये देखो, थोड़ा सा और समझ में आएगा। स्टिमुलस, ठीक है, स्टिमुलस मतलब यहाँ पे कुछ आपने गर्म पकड़ा है, बहुत ठंडा या बहुत ज़्यादा गर्म पकड़ लिया, या मान लो आपको करंट लग गया, तो ये आपका स्टिमुलस है, एनवायरनमेंट से मिला, ठीक है। तो यहाँ से कौन लेके गया? सेंसरी नर्व। कहाँ तक लेके आया? ये स्पाइनल कॉर्ड है आपकी, ठीक है। तो स्पाइनल कॉर्ड ने फटाफट यहाँ से एक मैसेज पहुंचा, रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स मतलब कि हाथ हटा लो, ठीक है, रिमूव द हैंड, ये रिस्पॉन्स है आपका, आपने हाथ हटा लिया वहां से। तो ये लेके कौन आया स्पाइनल कॉर्ड से यहाँ तक? मोटर न्यूरॉन या मोटर नर्व, जो मैंने अभी आपको पीछे बताया, ठीक है। अब हम एक चीज़ और पढ़ते हैं, अभी तो हम जनरल समझ रहे थे कि नर्वस सिस्टम क्या होता है, हमने समझ लिया, ब्रेन होता है, स्पाइनल कॉर्ड होता है और नर्व्स होती हैं, ये हमें मालूम है, ठीक है। नर्वस सिस्टम क्या होता है मैंने आपको बताया, ब्रेन होता है एक चीज़, स्पाइनल कॉर्ड दूसरी चीज़, तीसरा नर्व्स होती हैं, इससे हमारा नर्वस सिस्टम बनता है। अब हम नर्वस सिस्टम को भी दो हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं समझने के लिए, ठीक है। मेडिकल साइंस में दो हिस्सों में डिवाइड किया जाता है बायोलॉजी में <coughs> नर्वस सिस्टम को। पहला होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम और दूसरा होता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। नर्वस सिस्टम को दो में डिवाइड किया गया है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम इसको सीएनएस बोलते हैं, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम इसे पीएनएस बोलते हैं। अब सेंट्रल नर्वस सिस्टम क्या होता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है ये वाला जो ब्लू, जो पर्पल वाला दिखाई दे रहा है आपको, आपका ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड क्या मिलकर बना, से क्या बनता है? Central nervous system. Peripheral nervous system क्या है? जो जितनी भी नर्व्स हैं आपके, आपके जो हाथों में नर्व्स आ रही हैं, पूरी बॉडी में नर्व्स आती हैं, आपके शरीर में ऐसा कोई भी हिस्सा नहीं है जहां पे नर्व्स ना हो, पूरी बॉडी में हर जगह नर्व्स हैं, हर जगह, ठीक है। तो पूरी बॉडी में जितनी भी जहां जहां पे नर्व्स आ रही हैं, ठीक है, ये सारी नर्व्स मिलके क्या बनाती हैं? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, ठीक है। अब नर्व्स को, अच्छा नर्व्स की भी दो टाइप होती हैं, क्रेनियल नर्व्स और स्पाइनल नर्व्स। एक तो मैंने आपको बताया नर्व होती हैं डिपेंडेंट अपॉन की वो फंक्शन क्या कर रही हैं। फंक्शन क्या कर रही हैं मतलब एक हमने नर्व्स का कैटेगराइजेशन करा है फंक्शन के ऊपर कि वो मैसेज लेके आ रही हैं या मैसेज लेके जा रही हैं, तो ये फंक्शन बेस्ड कैटेगराइजेशन हो गया। हमने कैटेगराइज फंक्शन के बेस पे किया यहाँ पे कि वो मैसेज लेके आ रही है नर्व या मैसेज स्पाइनल कॉर्ड से वापस लेके जा रही है, ठीक है। तो ये तो हो गया फंक्शन के बेस पे, जो जिसको हम बोलते हैं सेंसरी न्यूरॉन और मोटर न्यूरॉन, ठीक है, या मोटर नर्व बोल दो। तो ये तो हो गया फंक्शन के बेस पे। अब एक होता है कि जो डिपेंडेंट अपॉन की इसका ओरिजिन क्या है, ये लोकेशन के बेस पे है। ये कैटेगराइजेशन किस बेस पे है? लोकेशन के बेस पे, कि नर्व कहां से ओरिजिनेट हो रही है उसके हिसाब से नर्व्स का नाम होता है, ठीक है। जो नर्व्स, अब बता देता हूं आपको, <clears throat> जो नर्व्स ब्रेन से निकलती हैं उन्हें बोलते हैं क्रेनियल नर्व्स। जो नर्व्स आपकी ब्रेन से निकलती हैं उन्हें बोलते हैं क्रेनियल नर्व्स। मान लो ये आपका ब्रेन है, तो जो भी नर्व्स आपके ब्रेन से निकलेंगी, जो भी नर्व्स आपके ब्रेन से निकलेंगी, ये इतनी सारी नर्व्स निकलती हैं ब्रेन से, ठीक है, बारह बारह के आसपास नर्व निकलती हैं आपके ब्रेन से। तो जो बारह नर्व्स आपके ब्रेन से निकल रही हैं इनको बोलते हैं क्रेनियल नर्व्स। तो ये हमने कैसे कैटेगराइज कर रहे हैं नर्व्स को? बेस्ड ऑन की ओरिजिन कहां से हो रहा है, लोकेशन क्या है उसकी, ठीक है। सेंसरी और मोटर न्यूरॉन क्या थे, बेस्ड ऑन फंक्शन क्या है, कि वो मैसेज लेके आ रही है या मैसेज वापस जा रहा है उसकी तरफ, <clears throat> organ की तरफ, ठीक है। तो वो था फंक्शन के बेसिस पे कैटेगराइजेशन नर्व्स का। यहां पे मैं कैसे कैटेगराइज कर रहा हूं नर्व्स को, बेस्ड ऑन की ओरिजिनेट कहां से हो रही है, उनकी लोकेशन क्या है। तो जब हम बात करते हैं <clears throat> location के बेसिस पे तो दो तरह की नर्व्स होती हैं, क्रेनियल और स्पाइनल। क्रेनियल नर्व्स कौन सी हैं? जो ब्रेन से निकलती हैं। बारह तरह की क्रेनियल नर्व्स होती हैं, इसका नाम याद रखने की कोई जरूरत नहीं है आपको, बस आप बस इतना याद रखो क्रेनियल नर्व्स क्या होती हैं, जो ब्रेन से निकलती हैं। स्पाइनल नर्व्स कौन सी होती हैं? जो स्पाइन से निकलती हैं। ये स्पाइनल कॉर्ड है आपकी, स्पाइनल कॉर्ड है भाई, ये ब्रेन के नीचे क्या है, स्पाइनल कॉर्ड जा रही है। तो स्पाइनल कॉर्ड से जो जो नर्व्स निकलेंगी उन्हें क्या बोलेंगे, स्पाइनल नर्व्स। नाम से समझ में आ रहा है, स्पाइनल नर्व्स का मतलब क्या है, जो स्पाइन से निकलती हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको थोड़ा सा एक ओवरव्यू दे दिया ओवरऑल, ठीक है। <clears throat> तो गाइस ये था आ, पहला वीडियो। अगले वीडियो में हम डिटेल में समझेंगे ब्रेन के बारे में, ठीक है, ब्रेन के स्ट्रक्चर को समझेंगे। तो गाइस ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो काइंडली इसको सबके साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Have a nice day, bye bye, take care.